गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं Kanchan Pareek M D M C A मैं कक्षा तीन में आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, कल हमने पार्ट चार पढ़ा था, संगति का फल। संगति का फल यानी कि जैसे साथ में हम रहते हैं, उस पर हम, उसका हम पर कैसा प्रभाव पड़ता है। कल हमने पाठ पढ़ा था, यदि हम अच्छे व्यक्तियों के साथ में रहेंगे, अच्छे बच्चों के साथ में रहेंगे तो हम भी अच्छे बच्चे बनेंगे। और यदि हम गंदे बच्चों के साथ, यानी कि जो बच्चे गलत कार्य करते हैं उनके साथ रहेंगे तो हम भी वैसी ही आदतें सीखेंगे। इसलिए हमें हमेशा अच्छे बच्चों के साथ में रहना चाहिए। जिन लोगों की दोस्ती अच्छी होती है, वो बड़े होकर भी अच्छे बच्चे ही बनते हैं। चलिए, हम आज कल हमने पाठ पढ़ा था, आज हम उसके शब्द अर्थ याद करते हैं। सबसे पहले है खुशबू, खुश कर देने वाली गंध, अच्छी गंध, सुगंध, यानी कि जो ऐसी महक हम जब कोई चीज सूंघते हैं तो हमें अच्छी लगती है ना, उसको कहते हैं खुशबू यानी कि सुगंध। ढेला, मिट्टी, पत्थर आदि का टुकड़ा। जैसे कोई हम पत्थर आदि टुकड़ा देखते हैं, मिट्टी जब पार गीली होती है, गीली होने के बाद सूख जाती है ना, उसे मिट्टी पत्थर आदि का टुकड़ा होता है, उसको ढेला कहते हैं। झड़ना, टूट कर गिरना, कोई चीज पेड़ से टूट कर गिर जाती है या वैसे ही कोई चीज धीरे धीरे टूट गिरती है, उसको झड़ना कहा जाता है। संगति, साथ में रहना या साथ रहना, जिसके साथ हम सारा दिन रहते हैं उसे संगति कहते हैं। सूंघना, नाक द्वारा गंध लेना, जब किसी चीज की हम स्मेल लेते हैं ना, उसको सूंघना कहते हैं। महकता, जो महक रहा हो, जिसमें से सुगंध आ रही हो, ऐसी चीज जिसमें से बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही हो, स्मेल आ रही हो, उसे महकता कह, महकता हुआ कहते हैं। ये कुछ वर्ड मीनिंग आपको याद करने हैं और याद करने के बाद आप इन्हें दोबारा रिवीजन करना इनकी। और मैं आपको साथ में करने के लिए जो गृह कार्य दे रही हूँ उसको भी आप अच्छी तरह याद करेंगे। ये आपका गृह कार्य है, इसमें मैंने आपको शब्द अर्थ दिए हैं कुछ याद करने के लिए। खुशबू, सुगंध, संगति, साथ में रहना, ढेला, पत्थर आदि का टुकड़ा, सूंघना, नाक द्वारा गंध लेना, जो हम नाक से कोई चीज अच्छी लगती है हम उसकी स्मेल लेते हैं ना, उसको कहते हैं सूंघना। और ये जो कविता की थोड़ी सी पंक्तियां दी थी उसके मैंने रिक्त स्थान बनाए हैं, ये आपको लिखना है। जैसे था का पेड़ कहीं पर, यहाँ आपको बताना है कि वो पेड़ किस चीज का था। खिले थे उसमें सुंदर, उस पेड़ में क्या खिले हुए थे। खाली स्थान वहां पर झड़ते होंगे, उसमें जो वहां क्या चीज झड़ती थी उस पे से उसके ऊपर पड़ते होंगे, और वो जो जो झड़ी हुई थी वो किसके ऊपर पड़ी हुई थी, ये आपको बताना है। चलिए आप गृह कार्य करिए और इसको ध्यान से कीजिए। धन्यवाद।